दोस्तों ये है Noise Buds V S one zero two Pro earbuds और ये अब तक का सबसे सस्ता ईयरबड्स होने वाला है जिसमें आपको गेमिंग मोड के साथ साथ ANC का फीचर मिलने वाला है और इसका लॉन्च प्राइस है मात्र सत्रह सौ निन्यानवे रुपये। मार्केट में देखा जाए तो भाई पच्चीस सौ के अंदर आपको ऐसा कोई भी ईयरबड्स नहीं मिलता है जिसमें आपको ANC का फीचर मिलता हो। तो क्या है इस बड्स की पूरी कहानी जानेंगे इस वीडियो में। बाकी ये वीडियो नॉइस के साथ कोलेबोरेशन में बन रही है, बट जो सच है वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम लोग पचास हज़ार के काफ़ी करीब हैं, तो प्लीज़ सपोर्ट करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह का खूबसूरत सा बॉक्स दिया गया है जहाँ पर बड्स की डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और यहाँ पर हाईलाइटेड फीचर्स को मेंशन किया गया है। बाकी इस साइड की बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी सारे फीचर्स मेंशन किए हुए मिलते हैं जिसके बारे में वीडियो में डिस्कस करेंगे। और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है प्राउडली डिजाइन इन इंडिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब मेरे पास दो यूनिट है, एक है ब्लैक और एक है बेज कलर। तो यहाँ पर मैं बेज को अनबॉक्स करने वाला हूँ। बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले वारंटी कार्ड मिल जाता है, उसके बाद नॉइस के स्टिकर्स मिल जाते हैं और यूजर मैनुअल दी गई है। उसके बाद यहाँ पर टाइप सी केबल दी गई है चार्जिंग के लिए और यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाती है जो कि आप अपने कानों के हिसाब से लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ इस तरह से केस रखा हुआ मिल जाता है। तो कुछ इस तरह का आपको केस मिल जाता है जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक है, काफ़ी हटकर है। बाकी यहाँ पर नॉइस की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है और यहाँ पर एक इंडिकेटर लाइट मिल जाती है। और देख सकते हैं जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी लग रही है। हालांकि इसमें आपको प्लास्टिक बिल्ड मिलती है, बट इसमें आपको मैट फिनिश दी गई है जो कि दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। अब इसको ओपन करते हैं और बड्स को बाहर निकालते हैं तो भाई इसकी हिंज की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और बिल्कुल भी हिलता नहीं है। बाकी देख सकते हैं जो आवाज़ है वो काफ़ी मस्त आती है। बड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की फ्लाई बर्ड डिज़ाइन मिल जाती है जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। बाकी यहाँ पर भी आपको नॉइस का लोगो मिल जाता है और यहाँ पर माइक्रोफोन दिया गया है और इंडिकेटर लाइट मिल जाती है। और देख सकते हैं यहाँ पर ग्लॉसी एंड मैट फिनिश का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। तो बड्स की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है। बाकी यहाँ पर मैग्नेट चेक कर लेते हैं कि ये कितना स्ट्रॉन्ग है। तो देख सकते हैं उल्टा करने पर भी ये गिरते नहीं है। तो डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है इसकी। बाकी इसकी कनेक्टिविटी सुपर फास्ट है क्योंकि इसमें ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट मिल जाता है और हाइपर सिंक टेक्नोलॉजी दी गई है। तो जैसे ही ब्लूटूथ को ओपन करेंगे ये फटाक से फोन से पेयर हो जाएगा और कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है इसकी। अब बड्स को निकालते हैं और पहन कर देखते हैं कि ये कितना कंफर्टेबल होने वाला है। वैसे इसको मैं एक हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, बट आप लोगों को दिखाना ज़रूरी है। तो देख सकते हैं ये इस तरह से कानों में फिट हो जाता है और इसकी फिटिंग काफ़ी अच्छी है और आप जितना भी हेड को हिलाएंगे ये गिरने वाला नहीं है। तो फिटिंग काफ़ी अच्छी है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और जिन लोगों को इस तरह के इन ईयर डिज़ाइन के हेडफोन पसंद आते हैं, कंफर्टेबल लगते हैं, तो उन लोगों के लिए काफ़ी सही होने वाला है। बाकी इसका वेट है ओनली चार ग्राम, तो काफ़ी लाइट वेट है और अगर आप देर तक भी पहनते हैं तो आपको कोई भी इशू नहीं होगा। उसके अलावा यहाँ पर आई पी एक्स फाइव का सर्टिफिकेशन भी मिल जाता है, तो हल्की फुल्की बारिश में या फिर जिम में जाते हैं पसीना होता है तो उससे भी ये ख़राब नहीं होगा। अब बात करते हैं इसके साउंड क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको इलेवन एम एम का ड्राइवर मिल जाता है और इसकी जो बेस है वो काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी तगड़ी बेस आपको मिल जाती है।
बाकी ट्रेबल की बात करें तो काफ़ी शार्प है और वोकल्स की बात करें तो काफ़ी क्लियर सुनाई देते हैं और काफ़ी ज़्यादा लाउड है, लेकिन यहाँ पर फुल वॉल्यूम पर भी आपको जीरो डिस्टॉर्शन मिलता है। तो साउंड क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है, इसकी कोई भी शिकायत नहीं है। बाकी यहाँ पर आपको टच सेंसर भी दिया गया है जिससे आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि सिंगल टैप करेंगे तो वॉल्यूम को कम और ज़्यादा कर सकते हैं, डबल टैप करेंगे तो आप ट्रैक को प्ले पॉज कर सकते हैं, उसके बाद तीन बार टैप करेंगे तो ट्रैक को चेंज कर सकते हैं और राइट वाले बटन पर टैप करके होल्ड करेंगे तो ANC मोड एक्टिवेट हो जाता है और लेफ्ट वाले बटन पर टैप करके होल्ड करेंगे तो गेमिंग मोड एक्टिवेट हो जाता है। तो इस तरह से इसका टच सेंसर वर्क करता है। बाकी अगर आप लोगों को और भी जानकारी चाहिए तो आप लोग यूजर मैनुअल को पढ़ सकते हैं। अब कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर इसका कॉलिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा रहा क्योंकि इसमें क्वाड माइक का सपोर्ट मिलने वाला है और ANC टेक्नोलॉजी मिल जाती है, तो ये बाहर की नॉइस को काफ़ी हद तक कम कर देती है और जब आप कॉल पर बात करेंगे तो सामने वाले को काफ़ी क्रिस्प और क्लियर आवाज़ सुनाई देती है। और यहाँ पर मैं इसकी माइक की क्वालिटी आप लोगों को सुना देता हूँ। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो मेरे कैमरे की माइक से रिकॉर्ड हो रही है
और अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस बड्स के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। तो जब आप कॉल पर बात करेंगे तो सामने वाले को कुछ इस तरह की आवाज़ सुनाई देगी।
बाकी आप लोगों को इसकी माइक की क्वालिटी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताना। इसमें आपको गेमिंग मोड भी मिल जाता है और इसमें 40 एम एस की अल्ट्रा लो लेटेंसी मिलती है, तो इस पर आप COD या फिर पबजी खेल सकते हैं और आपको कोई भी लेटेंसी का इशू नहीं होगा। और मैंने इसमें COD प्ले किया तो यहाँ पर जो आवाज़ है वो काफ़ी परफेक्ट आ रही थी और कोई भी डिले नहीं था। बाकी यहाँ पर आप लोग सैंपल देख सकते हैं। तो इस पर आप आराम से गेमिंग कर सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी अब आते हैं इस बड्स के सबसे खास फीचर की तरफ जो कि है ANC मोड। तो इसमें आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का फीचर मिल जाता है अप टू 25 dB तक का और ये काफ़ी इफेक्टिव है क्योंकि मैंने इसको यूज़ किया है और जो बाहर का नॉइज़ है जैसे कि फ़ैन की आवाज़ हो गई, वॉशिंग मशीन की आवाज़ हो गई, वो ये काफ़ी हद तक कम कर देता है। तो इसका जो ANC वो अच्छे से वर्क करता है। बाकी इसमें आपको ट्रांसपेरेंसी मोड भी मिल जाता है, तो अगर आपको बाहर के नॉइज़ को बड्स पे सुनना है तो वो भी पॉसिबल है इसमें। तो अगर आप बाइक चला रहे हैं तो उस टाइम ये काफ़ी यूजफुल होने वाला है। तो इसमें आपको तीन मोड्स मिल जाते हैं, एक है ANC मोड, दूसरा है ट्रांसपेरेंसी मोड और तीसरा आपको नॉर्मल मोड मिल जाता है। अब लास्ट में आते हैं इसके बैटरी बैकअप पे, तो यहाँ पर इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी तगड़ा होने वाला है और आपको टोटल फोर्टी आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। बाकी बड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको सिक्स आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलने वाला है और आप इसको छः बार केस में रखकर चार्ज कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर इंस्टा चार्ज का सपोर्ट भी मिलने वाला है, तो अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करते हैं आपको 150 मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और बड्स को फुल चार्ज होने में 45 मिनट्स लगने वाले हैं, जबकि केस की बात करें तो वहाँ पर 120 मिनट्स लगने वाले हैं। तो इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी तगड़ा है। अब आते हैं वर्डिक्ट पे, क्या इसको लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस है वही मात्र सत्रह सौ निन्यानवे रुपये और इस प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो भाई ये बेस्ट बड्स बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको गेमिंग मोड तो मिलता ही है, साथ ही साथ यहाँ पर ANC का फीचर मिल जाता है जो कि काफ़ी यूजफुल होने वाला है और काफ़ी तगड़ा फीचर है।
और इस बजट में आपको ANC मिलना काफ़ी बड़ी बात है। तो अगर आप लोगों का बजट 2000 के अंदर है और आप लोगों को एक बेस्ट ईयरबड्स लेना है जिसमें आपको गेमिंग के साथ साथ ANC मोड मिल जाए तो इस बड्स के लिए जा सकते हैं। बाकी बाद में इसका प्राइस हो जाएगा एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और उस प्राइस में भी इसको लेना वर्थ है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो फीचर्स मिलते हैं काफ़ी कमाल के मिलते हैं और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी तगड़ी है इसकी। तो अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। बाकी आप लोग बताइए आप लोगों को बड्स कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।